इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनिट से ली गई है. हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते. किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले. अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी यह सूजन का कारण बनने वाले कुछ रासायनिक मेसेंजर के स्राव को अवरुद करके काम करता है और एरवे में मांस्पेशियों को आराम देता है आपका डॉक्टर आपको बताएगा कि आपको अपने inhaler का इस्तेमाल कितनी बार करने की जरूरत है इस दवा का असर कुछ दिनों के बाद नोटिस किया जा सकता है लेकिन कुछ हफ़तों के बाद ही यह अपने अधिक्तम तक पहुँचेगा इस दवा को असरदार होने के लिए इसे नियमित रूप से लिया जाना चाहिए इसलिए आप इसे लेते रहें चाहे आपको कोई लक्षन न हो इसका मतलब है कि दवा का असर हो रहा है अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपके लक्षन और भी खराब हो सकते हैं अचानक हुई सांस लेने में परेशानी से राहत देने के लिए इस दवा का इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए अगर अचानक सांस उखरना शुरू हो जाती है तो अपने बचाव इनहेलर का इस्तेमाल करें इस दवा से लाब प्राप्त करने के लिए आपको यह सुनिश्चित करना होगा कि आप अपनी इनहेलर तक्नीक सही रखें अन्यथा यह भी काम नहीं करता है अगर आपको यह हो जाए तो इसे लेना बन न करें बल्कि अपने डॉक्टर से बात करें आप इन में से कुछ लक्षनों की अपने मूह और गले को पानी से कुला और गरारा करके या अपने इनहेलर का उपयोग करने के बाद अपने दांतों को ब्रश करके रोक थाम सकते हैं दूसरे दूरलब साइड एफेक्ट हैं जो गंभीर हो सकते हैं अगर आप उनके बारे में चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें इसे लेने से पहले अगर आपको किड्नी या लिवर से समबंधित कोई बीमारी है तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताना चाहिए ताकि वो आपको एक उचित डोस दे सके अगर आप गर्भवती हैं गर्भधारन की योजना बना रही हैं या स्तनपान करवा रही हैं तो भी आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद